अगर आपको और भी कोई स्टोन के बारे में जानकरी चाहिए तो इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करूँ जरूर करेंगे जिसमें आपको हर एक ग्रनाइट की इन्फोर्मेशन मिलेगी यह जो चैनल है हमारा इसमें हम ग्रनेट रिलेटेडी वीडियो बनाते हैं तो आपको कौन सा स्टोन यूज करना चाहिए अपने घर के फ्लोरिंग के लिए विंडो फ्रेमिंग के लिए किचन काउंटर के लिए तो हर एक चीज छोटी से चोटी और बड़ी से बड़ी इस चैनल में हमारे वीडियो में हमें साम इंफोर्मेशन देते हैं तो जैसे मैंने बताया आपको की एक स्टोन के बारे में मैं बताने वाला हो तो वह स्टोन कहां से ओरीजिन है उसकी प्राइज क्या है उसका डिस्क्रिप्शन क्या है स्टोन कैसा हाड है नहीं है तो उसके बारे में तो वह स्टोन जो है यह वाला स्टोन है अब देख सकते हाड स्टोन सर्फेस है हाड स्टोन सर्फेस क्या होता है जो यूज करने के बाद में रफ नहीं होता है जो यूज करने के बाद में मोर टू मोर शाइन होता है उसको बोलते हाड स्टोन सर्फेस जो यूज करने के बाद में उसको पॉलिश का रिक्वार्मेंट नहीं रहता है यूज करने के बाद में smoothness जादा होता है तो उसको बोलते है hard surface stone और यह जो stone है water absorb नहीं करता है mostly आप देखेंगे कि light colors में water absorption जाधा रहता है या soft stone में water absorption जाधा रहता है अगर water absorption जाधा रहेगा तो क्या होगा? वह roughness आएगा तो iron content होने का chances है जिसमें rusting पकड़ेगा stain आएगा और दीरे दीरे उसका life जो है वो तोड़ा कम हो जाएगा तो इस stone में water observation नहीं है water mark नहीं होता है और यह stone है hard है और दिखने में आप pattern देखोगे तो यह look उसका जो है rich look है लुक है वो rich look है जो आप fitting होने की बाद में laying होने की बहुत marble जैसा आपको look मिलता है क्योंकि यह book match है book match का मतलब होता है कि पूरी grains जो है वो आपको मिलती है यह पूरा grains जो है यह grains यहाँ है next piece में यहाँ पर आ जाएगा तो उसको बोलते book match book match तो यह जो stone मैंने दिखाया है यह stone odisha से belong करता है origin odisha से है और यह odisha andra border stone है यह stone का जो price का range है price range हमेशा मैं price range ही बताता हूँ क्योंकि exact fix rate किसी का grenade का नहीं होता है क्योंकि block to block हमेशा हर एक block का rate change होता है इसलिए प्राइस जो है वह vary करती है तो इसका जो price range है वो start होता है 150 रुपीज से लेके 175 तक 150 से 75 150 से 75 क्या है उसमें 3 quality होती है 1st grade होता है 2nd grade होता है 3rd grade होता है premium quality अगर आप लोग ये तो उसका price हमेशा बढ़ेगा क्योंकि उसमें polish shining उसमें polish किया जाता है shining किया जाता है तो वो अगर computerized process है तो rate बढ़ेगा manual process है तो rate घटेगा अगर उसमें crack जाता है और उसमें variation जाता है तो rate कम होगा और अगर एक ही जैसा pattern है flow एक ही जैसा है तो rate उसका बढ़ेगा बढ़ेगा तो इसका price range जैसे मैंने बता है 150 रुपे से लेके 175 तक है और इसका thickness जो आता है thickness 16 mm से लेके 18 mm तक आता है 16 mm से 18 mm तक आता है वेरी करता है 1 mm 2 mm प्लस माइनस होता है exact पूरा thickness जो है एक जैसा नहीं होता है यह जो stone है यह natural stone है और यह stone जो है इसके ऊपर कोई भी coating नहीं है एपोक्सी नहीं है 100% पक्का stone है natural stone है तो आप जब भी यूज करोगे या इसको मोल्डिं करोगे यहां से अगर आफ राउंड करते हो तो यह यहां पर यहां पर सेम आएगा natural stone क्या होता है natural stone का आप कैसे पता लगाईगे natural stone का जैसे मैंने और भी आगे वीडियो में बताया है कि natural stone को पता लगाने के लिए एक easy process है आपको जस्ट एक water लेना है पानी लेना है यह आगे का जो है वो finished product है और यहां पर जो ages पे गर आप पानी डालोगे तो यह दोनों सेम आएगा यह दोनों सेम आएगा इसका मतलब है यह natural है अगर यह light है और यह dark है यह light है इसका मतलब color coating है तो यह आप देख सकते हो पूरा stone जो है 100% natural stone है यह पूरा stone natural stone है आप देख सकते हो तो यह stone जो है अपने आप अपने घर के लिए blindly आप इस stone के लिए जा सकते हो क्योंकि इसके अंदर water observation नहीं है hardness है rich look है और pattern बहुत अच्छा आता है और इसमें rusting आने का chances नहीं है stain आने का chances नहीं है अगर यह आज का जो session अच्छा लगा तो उसके लिए आप प्लीज subscribe जरूर करें मेरे channel को support जरूर करें share जरूर करें तो आज के लिए इतना ही thank you दन्यबाद